सब्सक्राइब कीजे यूटूब चैनल इनोवेटिव कलाकार को और बेल एकन दबाईए टेकनोलोजी, एंटरेटेन्मेंट एंड नौलेज वीडियो देखने के लिए दोस्तों वर्टसप ने नया फीचर अपडेट कर दिया है जो है डिलीड सेंड मेसेज यानि कि अगर आपने किसी को वर्टसप से मेसेज सेंड किया है तो वही मेसेज को आप 7 मिंट के अंदर डिरीड कर सकते हैं और इतना ही नहीं अगर आपने किसी भी परसन को इमेज भी शेर किया है तो आप उस इमेज को परसन के फोन की गैलरी से और वट्सप से रीड कर सकते हैं तो इस प्रसस को कैसे यूज करें आज मैं आपको बताऊंगा तो फ्रेंड्स मैं हूँ अजे संद्रियाल और आप देख रहे हैं इनोविटिव कलाकार तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को दूर दूर तक शेयर करें और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब चरूर कर लें अब चल्दी से मैं बताता हूँ इस फीचर को कैसे यूज करें सबसे पहले तो आप अपना वट्सएप अपडेट चरूर कर लें आपके पास लेटस वर्जन होना जरूरी है मान लो आपने किसी को मैसेज सेंट किया और उसने रिसीव कर लिया अब आपको उस मैसेज को टैप करके रखना होगा दर आपको ये आप्शन साइंगे डिलीट फॉर मी, कैंसल और डिलीट फॉर एवरिवन आपको डिलीट फॉर एवरिवन पर क्लिक करना है दर उसके बाद मैसेज रिमूट हो जाएगा बट सामने वाले को ये पता चल जाएगा कि आपने कोई मैसेज उसको सेंड किया था इस प्रोसेज को कितनी बार भी आप यूज कर सकते हो अब सेम ऐसे ही आप इमेज को भी डिलीट कर सकते हो जिसको भी आपने इमेज सेंड किया है उस image को आप उसके phone की gallery से और WhatsApp से read कर सकते हो पर ये सब 7 minute के अंदर ही करना है अगर 7 minute से ज़्यादा time हो गया तो फिर ये process आप use नहीं कर सकते हैं सेम इसी process को आप group में भी use कर सकते हो फिर चाहे वो music हो, image हो या कोई message हो अब अगले बंदे के phone से इन सब को read कर सकते हो तो दोस्तो WhatsApp ने अपने officially website पे post कर दिया है कि WhatsApp ने अपना नया feature read for everyone सब के लिए launch कर दिया है WhatsApp ने कुछ बातें बताई हैं जैसे कि ये feature तभी work करेगा जब आपका और दूसरे person का WhatsApp new version update होगा यानि कि आपके phone में और दूसरे person के phone में new version WhatsApp होना ज़रूरी है अगर आपने कोई message delete किया और वो message delete नहीं हो पाया दूसरे person के phone से तो आपको कोई notification नहीं आएगा कि वो message delete नहीं हुआ है आपको ये confirmation दे देगा कि message remove हो गया है बट हो सकता है कि उसके phone से message remove नहीं हुआ हो तो हैना कमाल का feature अब ये security point of view से हो सकता है risky हो बट privacy के हिसाब से best है अगर आपने किसी को गलती से कोई ऐसी image भीज़ दी या message भीज़ दिया तो आप बिना किसी से पूछे 7 minute के अंदर इसको read कर सकते हो तो friends अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe चरूर करें क्योंकि आपका एक like बहुत किमती है अगर आपका सवाल या कोई सुझाव हो तो comment भी करें तब तक के लिए बने लिए innovative कलाकार में हस्ते और मुस्क्राते रहिए जैहिंट